योग के लाभ। छात्रों, शिक्षकों एवं शोधकर्ताओं के लिए योग विशेष रूप से लाभदायक सिद्ध होता है, क्योंकि यह अनेक मानसिक स्वास्थ्य को बढ़ाने के साथ साथ उसकी एकाग्रता की क्षमता को, जिसके लिए अध्ययन अध्यापन की प्रक्रिया सरल हो जाती है। पतंजलि के योग सूत्र के अनुसार आसनों की संख्या चौरासी है, जिसमें भुंजा भुजंगासन, कोणासन, पद्मासन, मयूरासन, लवरासन, धनुरासन, गौमुखासन, सिंहासन, वज्रासन, मस्तिकासन, पर्वतासन, श्वसन, हलासन, शीघ्रासन, धनुरासन, ताड़ासन, स्वर्गासन, चतुर्कोणासन, त्रिकोणासन, मत्स्यासन, गरुड़ासन इत्यादि कुछ आसन है। योग के द्वारा शरीर पुष्ट होता है, बुद्धि और तेज बढ़ती है, अंग प्रत्यंग और रक्त प्रवाहित होने में से फुर्ती आती है, मांसपेशियाँ सुदृढ़ होती हैं, पाचन शक्ति ठीक ठीक रहती है और शरीर स्वस्थ एवं हल्का प्रतीत होता है। योग के साथ मनोरंजन का समावेश के साथ द्विगुणित होता है। इससे मन प्रफुल्लित रहता है और योग की थकावट की अनुभव नहीं होती। शरीर स्वस्थ रहने से सभी इंद्रियाँ सुचारू रूप से काम करती हैं। योग के योग से शरीर निरोग, मन प्रसन्न व शरीर जीवन सरल हो जाता है। वर्तमान परिवेश में योग न सिर्फ़ हमारे लिए लाभकारी है, बल्कि विश्व के बढ़ते प्रदूषण व मानवीय व्यवस्थाओं में उपजी समस्याओं के निवारण के संदर्भ में इसकी सामर्थ्यता और बढ़ जा गई है।